सात्यों कुपोशन से निपटने के लिए एक और महत्वपुण दिशा में काम हो रहा है। अब देश में ऐसी फसलों को बढ़ावा दिया जा रहा है जिसमें पौश्टिक पदार्थ जैसे प्रोटीन, आयरन, जिंक इत्यादी ज्यादा होते हैं। मोटे अनाच, मिलेट्स, जैसे रागी, ज्वार, बाजरा, कोडो, जौंगोरा, बारी, कोटकी, इन जैसे अनाच की पैदावर बढ़े, लोग अपने भोजन में इने शामिल करे, इस और प्रयास बढ़ाए जा रहे हैं। मैं आज FAO को विशेश धन्यवाद देता हूँ कि उसने वर्ष 2023 को इंटरनेशनल येर अप मिलेट्स गोशित करके भारत के प्रस्ताव को पुरा समर्थन दिया है। साथियों, भारत ने जब अंतरराष्टिय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था, तो उसके पीछे भी सर्वजन हिताय, सर्वजन सुखाय की ही भावना थी। जीरो मिजेट में होलि स्टीक वेल्डेस का मंत्र भारत विश्व के सभी देशों तक पहुचाना चाहता था। वर्ष दोहजार तेईस को इंटरनेशनल यर ओफ मिलेट गोशित करने के प्रस्ताव के पीछे भी हमारे दिल में वही भाव है, उसी भावना को लेकर के हम आये हैं। इससे भारती नहीं विश्व भर को दो बड़े फाइद्य होंगे। एक तो पौश्टिक आहार प्रोथ्षाइद होंगे, उनकी उपलब्दता और बढ़ेगी, और दूसरा जो छोटे किसान होते हैं, जिनके पास कम जमिन होती हैं, सिंचाही के साधन नहीं होते हैं, बारि किसान उनको बहुत लाब होगा, ये छोटे और मंजोले किसान ज्यादा अतर अपनी जमीन पर मोटे अनाज ही उगाते हैं, जापानी की दिकत हैं, जमीन इतनी उपजाओ नहीं हैं, वहाँ भी ये मोटे अनाज की पैदावर किसानों को बहुत मदद करती हैं, यानि इंटर National Year of Millets का प्रस्ताव, पोशन और छोटे किसानों की आए, दोनों से जुड़ा हुआ है,